दोस्तों STUDY91 के यूट्यूब चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज आप सभी के समक्ष मध्यकालीन भारत के इतिहास में आखिरी क्लास को लेकर मैं आया हूं, जिसमें मुगल काल से संबंधित आज हम साहित्य और चित्रकला के बारे में दोस्तों देखेंगे कि कौन-कौन से साहित्य से संबंधित प्रश्न बन सकते हैं, चित्रकला से संबंधित कौन-कौन से प्रश्न आते हैं, उन सभी प्रश्नों पर आज चर्चा करेंगे, ठीक है। और आज मुगल वंश का आखिरी वीडियो आप सभी के समक्ष आ रहा है। इसके बाद दोस्तों दो तीन लेक्चर मैं और दूंगा आपको, जिसमें कुछ स्वतंत्र राज्य हुए हैं उनके बारे में दोस्तों मैं आप सभी को बताऊंगा, क्योंकि जब उत्तरवर्ती मुगल शासकों का राज चल रहा था, ऐसे में हैदराबाद जिसकी स्थापना दोस्तों चिंगलिज खान ने किया, मुर्शिद कुली खान ने बंगाल में किया, अवध की स्थापना दोस्तों सादत खान ने किया, तो इनके बारे में भी दोस्तों हमें पढ़ना होगा, कुछ ना कुछ फैक्ट मिलेंगे, उन सभी फैक्ट पर हम लोग चर्चा करेंगे, ठीक है। तो आज हमारा छियासीवां लेक्चर है, ठीक है। लगातार दोस्तों पचासी लेक्चर आपको दिया जा चुका है। जो बच्चे शुरुआत से नहीं देख रहे हैं, मुझे नहीं पता कि क्या दिक्कत आपको, लेकिन अगर आप शुरू से पढ़ेंगे, सीक्वेंस से पढ़ेंगे, तो इतिहास के एक एक पॉइंट पर आपकी नजर आएगी। और ये तो श्रृंखला ही मैं दोस्तों क्वेश्चन वाइज दिया हूं ताकि आपको कहीं बोरिंग ना फील हो, आपको अच्छा लगे। ऊपर से दोस्तों जो हमारा फाउंडेशन बैच चल रहा है ये उसी का दोस्तों डेमो क्लास एक तरह से, ठीक है। अगर आपको ये क्लास पसंद आ रही तो निश्चित रूप से जो हमारा फाउंडेशन बैच है वो तो आपको गजब का ही लगेगा, ठीक है। आज हम कवर करने वाले दोस्तों पच्चीस सौ इक्यावन से लेकर के पच्चीस सौ अस्सी तक के सवालों को। देखिए मैंने आपसे कहा था कि मैं दस पांच हजार सवाल दोस्तों इस सीरीज में कराऊंगा और ढाई हजार सवाल कराकर दोस्तों मैं ये दिखा दिया हूं कि निश्चित रूप से इस सीरीज बहुत ही जबरदस्त है। कुछ सवाल दे रहा हूं आप सभी को आपकी स्क्रीन पर पढ़िए। पंचतंत्र का फारसी भाषा में अनुवाद किसने किया? परीक्षा में आए तो जवाब क्या होगा बताइए जल्दी से। पंचतंत्र का फारसी भाषा में अनुवाद किसने किया? पशुओं और पक्षियों की आकृतियों को बनाने के लिए कौन सा चित्रकार मुगल काल में दोस्तों प्रसिद्ध था, क्या आप उसका नाम जानते हैं? Tutinama और खानदान ए तैमूरिया ये किसकी कृतियां हैं उसके बारे में आपको पता है? किस यात्री ने स्त्रियों के Meena Bazar का वर्णन किया? Meena Bazar का नाम आपने सुना होगा, लेकिन उसका वर्णन किस विदेशी यात्री ने किया है, क्या आप इसका जवाब दे सकते हैं? मुगल चित्रशैली का संस्थापक किसे माना जाता है? अगर इस तरह के सवाल आए परीक्षा में तो क्या आप इन सवालों का उत्तर दे पाएंगे या नहीं दे पाएंगे? अगर नहीं दे पाएंगे तो चलिए आज हम चर्चा करते हैं ऐसे सवालों पर जहां आपको बहुत मजा आएगा। ध्यान दीजिएगा, हमारे STUDY91 प्लेटफॉर्म पर दोस्तों फाउंडेशन बैच बनाया जा रहा है। फाउंडेशन बैच अलग-अलग विषय के लिए बनाए जा रहे हैं, ठीक है। बड़े इत्मीनान से दोस्तों हम लोग फाउंडेशन बैच पे काम कर रहे हैं। क्वालिटी कंटेंट वाली क्लास है, जीरो लेवल से एडवांस लेवल की आपकी तैयारी हो पाएगी। ये हमारा हेल्पलाइन नंबर है, कॉल करके आप संपर्क कर सकते हैं। चलिए सीधे सवालों पर आते हैं और पढ़ना शुरू करते हैं। ध्यान दीजिएगा, आज हमारा लेक्चर है छियासीवां लेक्चर, पच्चीस सौ इक्यावन से लेकर पच्चीस सौ अस्सी तक के सवाल को देखा जाएगा। मुगलकालीन साहित्य और चित्रकला दोनों पर दोस्तों चर्चा होगा, यह भी याद रखेंगे, ठीक है। पहला सवाल लिख रहा है कि किस मुगल शासक के शासनकाल को Hindi Sahitya ka SwarnKal कहा जाता है, ठीक है। मुझे पता है आपके मन में दो अलग-अलग विचार आ रहे होंगे कि सर हमने तो दो ही चीज पढ़ा है कि चित्रकला का स्वर्णकाल, चित्रकला का, चित्रकला का स्वर्णकाल किसे कहा जाता है? तब सर हमने पढ़ा था कि चित्रकला का स्वर्णकाल कहा जाता है जहांगीर के समय को, ठीक है, जहांगीर के समय को। और सर एक दूसरा सवाल हमने पढ़ा था कि स्थापत्य कला का स्वर्णकाल कहा जाता है, स्थापत्य कला का, कला का स्वर्णकाल कहा जाता है, ये किसे कहा जाता है? शाहजहां के समय को। सर हमने तो यही पढ़ा था, लेकिन दोस्तों मैं आपसे नहीं पूछ रहा हूं, मैं एक अलग सवाल दे रहा हूं कि Hindi Sahitya ka SwarnKal किसे कहा जाता है। आज के बाद आप याद रखिएगा अकबर के काल को कहा जाता है, ठीक है। सूरदास वगैरह दोस्तों इसी समय में थे, ठीक है। तो अकबर के काल को दोस्तों क्या कहा जाता है? हिंदी साहित्य का स्वर्णकाल कहा जाता है। आज के बाद दोस्तों आप याद रखिएगा, मुझे नहीं पता कि अगर पीछे आपको कभी क्लास में नहीं बताया गया तो क्यों नहीं, लेकिन आज से आप इन बातों को याद रखेंगे, ठीक है। आगे बढ़िए, लिख रहा नकीब खां, अब्दुल कादिर बदायूनी, शेख सुल्तान ने किस भाषा में महाभारत और रामायण का अनुवाद किया है? देखिए अगर आपको पता हो कि ये लोग किसके काल में थे तो याद रखिएगा ये लोग अकबर के राज दरबार में रहा करते थे, अकबर के दर, अकबर के दरबार में रहते थे। और जो लोग अकबर के दरबार में रहते थे ना, तो अकबर की दरबारी भाषा क्या थी दोस्तों? फारसी भाषा थी, ठीक है। दरबार की भाषा क्या थी? फारसी। तो उन्हें लोगों को लगा दिया जितनी भी पुरानी किताबें थी, प्रसिद्ध किताबें थी, उसका फारसी में अनुवाद करो, ठीक है। तो याद रखिएगा दोस्तों यहां भी आपका जवाब हो जाएगा फारसी। बहुत सिंपल सा है कि मुगल काल में, मुगल काल में राज दरबार की भाषा क्या थी ये तो आप जानते हैं। तो भाषा अगर फारसी थी तो इन्होंने कन्वर्ट किसमें किया होगा? पुरानी पुरानी जो किताबें थी उसको किस भाषा में कन्वर्ट किया होगा? भैया फारसी भाषा में। तो यही जवाब है, याद रखेंगे, ठीक है। किसने किसने कन्वर्ट किया तो नाम दिया है नकीब खान ने किया, अब्दुल कादिर बदायूनी ने किया, शेख सुल्तान ने किया, याद रखेंगे। रज़मनामा दोस्तों एक पुस्तक है, यह पुस्तक किसका अनुवादित रूप है दोस्तों? तो महाभारत का अनुवाद किया गया था रज़मनामा के नाम से। किसका अनुवाद किया गया था भैया? याद रखेंगे महाभारत जो हमारी किताब है, पुस्तक है, उसका अनुवाद हुआ था दोस्तों रज़मनामा के नाम से। तो कौन सी भाषा थी? फारसी भाषा में दोस्तों अनुवाद हुआ है, याद रखेंगे, ठीक है। लिख रहा पंचतंत्र का फारसी भाषा में अनुवाद किसने किया? अब तो आपको समझ में आ गया ना क्यों फारसी भाषा लिखा हुआ, ठीक है। क्यों? क्योंकि दोस्तों फारसी भाषा क्या थी? ये राज दरबार की भाषा थी, ठीक है। राज दरबार की भाषा थी। किसके राज दरबार की दोस्तों? तो मुगल राज दरबार की दोस्तों ये भाषा रही है, इसीलिए दोस्तों किताबों का फारसी भाषा में अनुवाद हो रहा है। तो पंचतंत्र का दोस्तों अनुवाद किसने किया है याद रखेंगे, तो ये दरबारी इतिहासकार भी रह चुका है Abul Fazal, अकबर का बहुत प्रिय मित्र है Abul Fazal, जिसको बाद में जहांगीर ने मरवा दिया था, ठीक है। तो Abul Fazal ने इस पंचतंत्र का फारसी भाषा में अनुवाद किया है, ठीक है। एक बात और याद रखेगा, Abul Fazal ने दोस्तों Akbarnama लिखा है। क्या लिखा है? Akbarnama लिखा है।
इस Akbarnama के कुल तीन खंड हैं। कितने खंड हैं? तीन खंड हैं। इसमें से जो तीसरा वाला खंड है उसे हम क्या कहते हैं दोस्तों, ये सवाल आता है परीक्षा में, तो उसमें जो तीसरा वाला खंड है उसे हम क्या नाम से जानते हैं? तो पहले वाले खंड में दोस्तों अकबर के प्रारंभिक जीवन के बारे में बताया गया है, दूसरे वाले खंड में अकबर किस तरह से शासन करता था उसके बारे में बताया गया है, और तीसरे वाले खंड में अकबर की नीतियां अपने राज्य के प्रति क्या रही और वह शासन प्रशासन कैसे देखता था उसके बारे में दोस्तों यहाँ तीसरे खंड में दोस्तों चर्चा किया गया है, ठीक है। तो इसको भी याद रखेंगे। अच्छा, ये तीसरे वाले खंड का नाम क्या है? तो इसको आईने अकबरी कहते हैं। क्या कहते हैं दोस्तों इसे? आईने, आईने गलत हो गया, आईने अकबरी के नाम से जानते हैं, आईने अकबरी, ठीक है, आईने अकबरी के नाम से जानते हैं। चलिए अब सीधे आते हैं अपने टॉपिक पर। लिख रहा है किसने Panchatantra ka Anuwad Yar-E-Danish के नाम से किया। देखिए अभी हमने पीछे पढ़ा कि Panchatantra ka Anuwad फारसी भाषा में दोस्तों किसने किया है? Abul Fazal ने किया है। किसने किया है? Abul Fazal ने किया है, ठीक है, ये हमने पीछे पढ़ा, Abul Fazal ने किया है, ठीक है। अभी आपसे पूछ रहा है कि इसका अनुवाद एक नए टाइटल से रखा गया Yar-E-Danish. जी हाँ दोस्तों, तो Yar-E-Danish के नाम से दोस्तों किसने किया है? तो उनका नाम था मौलाना, मौलाना फैज, बोल सकते हैं क्या? मौलाना फैज, पूरा नाम था मौलाना हसन हुसैन फैज, ठीक है, हुसैन फैज, ठीक है, याद रखेगा। इन्होंने Yar-E-Danish के नाम से दोस्तों अनुवाद किया है, किसका? इसी पंचतंत्र का, ठीक है। पंचतंत्र पता है दुनिया की एकमात्र ऐसी रचना है जिसका सबसे ज्यादा विदेशी भाषा में दोस्तों अनुवाद हुआ है। किसी किताब का अगर बहुत ज्यादा विदेशी भाषाओं में अनुवाद हुआ है तो अब पहली रचना कौन सी है? पंचतंत्र ही रचना है, याद रखिएगा, ये सवाल भी हुआ है आपके सामने, ठीक है। आगे लिख रहा है किसने अथर्ववेद का, अथर्ववेद आपको पता है हमारे यहाँ वेदों की संख्या कितनी है? चार वेद है, ठीक है, चार वेद है, जिसमें हम पढ़ते हैं ऋग्वेद के बारे में, ऋग्वेद हो जाता है, सामवेद हो जाता है, सामवेद हो जाता है और यजुर्वेद हो जाता है, यजुर्वेद। इन तीनों को दोस्तों क्या बोलते हैं? संयुक्त रूप से वेदत्रयी कहा जाता है, ठीक है। जबकि अथर्ववेद को अलग रखा जाता है। अथर्ववेद में जादू टोना वगैरह बताया गया और चिकित्सा से संबंधित बहुत सारे तथ्य यहां दिए गए हैं। लिख रहा है किसने अथर्ववेद का फारसी भाषा में अनुवाद किया है? तो इसका अनुवाद दोस्तों किसने किया है? हाजी इब्राहिम ने किया है। किसने किया है? हाजी, हाजी इब्राहिम। आपके सामने ऐसे ऐसे नाम आ रहे होंगे, आपको लग रहा होगा सर ये तो हमने पढ़ा ही नहीं कभी, ठीक है, तो पढ़िए ना, हाजी इब्राहिम सरहिंदी ने दोस्तों इसका अनुवाद किया है। अथर्ववेद का अनुवाद किस भाषा में किया है? फारसी भाषा में किया है, तो इसे भी आप याद रखिएगा, ठीक है। लिख रहा है किसने Rajtaragini का फारसी भाषा में अनुवाद किया है। Rajtaragini दोस्तों किसकी रचना थी? तो याद रखिएगा यह कल्हड़ की रचना थी। किसकी रचना थी? Rajtaragini कल्हड़ की रचना थी, ठीक है। और इसमें दोस्तों कश्मीर के बारे में, कश्मीर का उल्लेख है। किसका उल्लेख है दोस्तों? Rajtaragini में कश्मीर का उल्लेख है, ठीक है।
और इसका फारसी भाषा में अनुवाद दोस्तों किसने किया? Rajtaragini का अनुवाद किसने किया है? तो मुल्ला शाह ने किया है। किसने किया है? मुल्ला शाह अहमद, ठीक है, मुल्ला शाह अहमद। जी हाँ दोस्तों, मुल्ला शाह अहमद ने दोस्तों आ, आ, किया है Rajtaragini का फारसी भाषा में अनुवाद किया है, ठीक है। लिख रहा है किसने? Tujuk-E-Babri, Tujuk-E-Babri की रचना दोस्तों किसने किया था? तो इसकी रचना स्वयं बाबर ने किया था। किसने किया था दोस्तों? बाबर ने किया था। लेकिन भाषा क्या थी दोस्तों? तो भाषा तुर्की थी, तुर्की भाषा में लिखकर किताब चला गया। अब जो आगे के सुल्तान हुए वो कभी समझ नहीं पा रहे थे, तो तुर्की से उन्होंने क्या किया, फारसी भाषा में अनुवाद कराया। और ये अनुवाद Tujuk-E-Babri का अनुवाद जो फारसी भाषा में हुआ है ये किसने किया है? ये किया है Abdurrahim Khankhana ने, ठीक है, अब्दुल रहीम रहीम खान खाना, ठीक है, Abdurrahim Khankhana खान खाना ने किया है। याद रखिएगा बैरम खां का ही पुत्र था और अकबर के नवरत्नों में से यह एक थे, ठीक है, नवरत्नों में से एक थे, याद रखिएगा। इन्होंने Tujuk-E-Babri का दोस्तों अनुवाद किया है, याद रखिएगा। किसने गणित की प्रसिद्ध पुस्तक Lilavati का फारसी भाषा में अनुवाद किया? Lilavati का अनुवाद किसने किया दोस्तों? तो आ, आ, Abul Fazal जो था उसी का भाई था Faizi, उसने किया है, याद रखेगा। यहां लिख दे रहा हूं मैं Abul Fazal का भाई, ठीक है, Abul Fazal का फजल का भाई Faizi जो था वो था। और ये सभी दोस्तों नवरत्न थे, अकबर के नवरत्नों में से एक थे, याद रखेंगे, ठीक है। चलिए और आगे आ जाते हैं, आगे पढ़ते हैं। लिख रहा है कि कौन सी कृतियां प्रत्येक चिड़िया व जानवरों, प्रत्येक चिड़िया व जानवरों को वास्तविकता के साथ दर्शाती हैं, उन कृतियों का नाम बताना दोस्तों। तो उसमें से पहली कृति थी दोस्तों Tutinama. कौन सी थी दोस्तों? Tutinama. अच्छा, उस कृति का नाम आ, आई गया है तो बताइए इस Tutinama की रचना दोस्तों किसने किया था? पता ये भी होना चाहिए ना, Tutinama की रचना दोस्तों किसने किया है? तो याद रखिएगा एक प्रसिद्ध चित्रकार था जिसका नाम था Dashwant. क्या नाम था दोस्तों? Dashwant, ठीक है। किसके यहाँ रहता था ये? अकबर के दरबार में Dashwant नाम का चित्रकार था जिसने Tutinama की रचना किया है। उस Tutinama में चिड़िया और जानवरों को वास्तविकता से जोड़कर दिखाया गया। इसी तरह से Tutinama जिस तरह से किताब, एक किताब और है Anawar-E-Suhaili. क्या है दोस्तों? Anawar-E-Suhaili, सुहैली, ठीक है। इसमें भी दोस्तों जानवरों और चिड़ियों के चित्र बनाए गए हैं, उनको वास्तविकता के साथ जोड़ा गया है। तो इसकी रचना दोस्तों किसने किया है? रचना, इसकी रचना किसने किया है? याद रखेगा अब्दुल इब्न ने किया है। किसने किया दोस्तों? अब्दुल इब्न। याद रहेगा आपको नाम अब्दुल इब्न। अब्दुल नाम है कि हुसैन इब्न है, ठीक है, हुसैन इब्न है भैया, अब्दुल नहीं है, ठीक है, ध्यान आ गया। हुसैन इब्न, हुसैन, हुसैन इब्न ने किया है, याद रखेगा, ठीक है। एक सवाल और आपसे पूछा जाता है यहां पर परीक्षा में, जैसे ये Anawar-E-Suhaili लिख रहा है ना, वैसे एक और किताब है, ठीक है, चलिए भी आगे आएगा चर्चा में तो बता देंगे, ठीक है। लिख रहा Tutinama और खानदान तैमूरिया, ये दोस्तों किसकी कृतियां हैं? तो अभी दोस्तों हमने पीछे ही पढ़ा है कि ये किसकी कृतियां हैं, ये Dashwant की कृति है। किसकी कृति है भैया? ये Dashwant की कृति है और ये अकबर के दरबार में रहता था, ठीक है, अकबर के दरबार में Dashwant रहता था, याद रखेंगे, ठीक है। आगे बढ़िए, लिख रहा जलालुद्दीन रूमी ने किस पुस्तक की रचना की है? उन्होंने कौन सी पुस्तक लिखा है दोस्तों? क्या नाम है? जलालुद्दीन रूमी। ये मुगलकालीन साहित्य है और मुझे पता है ऐसे साहित्य के बारे में आप जल्दी पढ़ते नहीं हैं, लेकिन मेरा काम तो पढ़ाना है, मैं तो जो बेहतर होगा वो आपको दूंगा, ठीक है। तो याद रखिएगा इनकी प्रसिद्ध कृति का नाम है Masnavi. क्या नाम है दोस्तों? Masnavi. जी हाँ दोस्तों, Masnavi नाम है दोस्तों। इस Masnavi पुस्तक को दोस्तों सूफी सर्वेश्वरवाद की सर्वश्रेष्ठ पुस्तक कहा जाता है। सूफीवाद की यह पुस्तक है, सूफीवाद की पुस्तक है, ठीक है, जिसमें सर्वेश्वरवाद को बताया गया। किसके बारे में बताया गया? सर्वेश्वरवाद को दोस्तों बताया गया है। सूफीवाद से संबंधित दोस्तों ये रचना है Masnavi, जिसकी रचना किसने किया है? जलालुद्दीन रूमी ने इसकी रचना किया है, ठीक है। इसी तरह से एक और रचना दोस्तों जिसका नाम है दीवान, ठीक है, एक और रचना दोस्तों जिसका नाम है दीवान, ठीक है, दीवान। ये दीवान जो पुस्तक है ना, जिस तरह से सूफीवाद पर सर्वश्रेष्ठ पुस्तक Masnavi है, उसी तरह से दीवान भी सर्वश्रेष्ठ पुस्तक है, याद रखेगा। उसमें भी दोस्तों किसके बारे में बताया गया? सूफीवाद के बारे में बताया गया है। इसके रचनाकार कौन दोस्तों? तो इसकी रचना किया है हाफिज ने। किसने किया है? हाफिज ने इस दीवान नामक पुस्तक की रचना किया है, याद रखेगा। इन दोनों पुस्तकों में सूफी सर्वेश्वरवाद को बताया गया है, ये भी आप याद रखेंगे, ठीक है। चलिए आगे आ जाइए। अगला सवाल लिख रहा है कि Akbarnama की रचना कितने भागों में हुई है? तो Akbarnama की रचना दोस्तों कुल तीन भागों में हुई है। और जो तीसरा जो याद रखेगा, जो Akbarnama का पहला खंड है उसमें अकबर का जीवन परिचय दिया हुआ, ठीक है, अकबर का बचपन एक तरह से बता सकते हैं, बचपन या फिर अकबर का प्रारंभिक जीवन कैसा रहा उसके बारे में दोस्तों बताया गया पार्ट वन में, ठीक है। इसका जो पार्ट टू है, ठीक है, उसमें उसके युद्धों के बारे में बताया गया, उसके युद्धों के बारे में ये सारी चीजें बताया गया। जो पार्ट थ्री है उसमें उसके प्रशासन के बारे में बताया गया कि शासन प्रशासन, उसकी नीतियां क्या थी, ठीक है, इन सभी चीजों के बारे में बताया गया। और ये जो तीसरा पार्ट है ना, इसी को हम आईने अकबरी कहते हैं। क्या कहते हैं? आईने अकबरी के नाम से जानते हैं, आईने अकबरी, ठीक है। अच्छा, रचना किसने किया था दोस्तों? तो याद रखेगा Abul Fazal ने किया था इसकी रचना। किसने किया था? Abul Fazal ने किया था। ये दरबारी इतिहासकार था और अकबर का मित्र भी था, परम मित्र था, जिसे अकबर ने जहांगीर को मनाने के लिए भेजा था, लेकिन जहांगीर को लगा कि मेरे साथ कुछ अन्याय होने वाला, गलत होने वाला है, तो जहांगीर ने Abul Fazal की हत्या करवा दिया। जी हाँ, आप याद रखेंगे, ठीक है। आगे बढ़िए।
चलिए लिख रहा है किस ब्रिटिश यात्री ने अनारकली की दंत कथाओं का उल्लेख किया? किसकी दोस्तों? अनारकली की दंत कथाओं का उल्लेख दोस्तों कौन सा ब्रिटिश यात्री किया है? फिच का नाम सुना था, फिच। जी हाँ दोस्तों, विलियम फिच का नाम सुना होगा आपने, विलियम फिंच का नाम सुना होगा, विलियम, विलियम फिंच, ठीक है, फिंच का नाम सुना होगा। ये जो विलियम फिंच था दोस्तों, इसने अनारकली की दंत कथाओं का वर्णन दोस्तों अपनी रचना में किया है, याद रखेंगे, ठीक है। आगे लिख रहा है जीन, जीन नहीं जॉन करिएगा, जीन नहीं जॉन, यहां पे जॉन Baptist ट्रेवनियर, जो दोस्तों एक विदेशी यात्री था। ये क्या था दोस्तों? एक विदेशी, विदेशी यात्री था। लिख रहा है इस ट्रेवनियर ने किस नाम से अपनी यात्रा का विवरण किया है? तो लिखा है ट्रेवल इन इंडिया। क्या लिखा है दोस्तों? उसकी रचना का नाम क्या है? Travel, travel in India, travel in India यानी भारत की यात्रा। जी हाँ दोस्तों, किसकी रचना है? तो जॉन Baptist ट्रेवनियर की रचना है, जिसमें मुगल कालीन तथ्यों के बारे में पता चलता है, क्योंकि मुगल काल में आने वाला ही यह व्यक्ति था, तो इसे भी आप याद रखेंगे। समझ में आया ना? देखिए जो भी सवाल आपको दिए जाते हैं ना, बहुत छांट कर दिए जाते हैं, बहुत मेहनत से इनका कलेक्शन किया जाता है। पढ़ने के बाद लगता होगा, आप विश्वास कीजिए, आप जिस भी कोचिंग से पढ़ते हैं अपना नोट्स लेकर बैठिए, अगर ये सारे पॉइंट्स उसमें नहीं है तो सम्मिलित कर लीजिए। क्यों? क्योंकि आज नहीं तो कल परीक्षा में यहां से प्रश्न पूछे जरूर जाएंगे, ठीक है, इसलिए याद रखिएगा चीजों को। चलिए ध्यान दीजिएगा, STUDY91 के प्लेटफॉर्म से बहुत सारी किताबें लॉन्च की गई हैं, उन किताबों को एक बार लीजिए, परचेज कीजिए, देखिए उसकी क्या क्वालिटी है दोस्तों। बहुत शानदार सा आ, ये सभी किताबें हैं जिन्हें आप हमारे प्लेटफॉर्म से परचेज कर सकते हैं। देखिए हमारे प्लेटफॉर्म से परचेज करेंगे तो आपको कोई डिलीवरी चार्ज नहीं देना। भारत में किसी भी कोने में आप हैं, आप किताब को ऑर्डर कर लीजिए, सीधे किताब आपके घर चली जाएगी। बाकायदे ट्रैकिंग आईडी दिया जाता है, आप ट्रैक कर सकते हैं अपनी किताबों को। या फिर अगर कोई समस्या है तो ऑफलाइन मार्केट में भी किताबें हैं, वहां से ले सकते हैं। या फिर सबसे अच्छा है फ्लिपकार्ट और अमेजन, मीशो, वहां से भी जाकर आप किताबें ले सकते हैं, क्योंकि वहां भी किताबें लिस्ट हैं, तो वहां से तो आप बहुत सारी चीजें खरीदते होंगे, तो वहां से भी ले सकते हैं। किसी तरह का दिक्कत, परेशानी, समस्या है, हमें इस नंबर पर व्हाट्सअप करिए अपनी समस्या लिख करके, हमारी टीम आपको खुद कॉल करेगी, ठीक है। किसी भी तरह की समस्या है तो उससे निजात पाने के लिए चाहे आप कॉल कर सकते हैं, चाहे आप मैसेज दे सकते हैं, ठीक है। लिख रहा है किस यात्री ने, किस विदेशी यात्री ने स्त्रियों के Meena Bazar का चित्रण किया है। जी हाँ दोस्तों, Meena Bazar का दोस्तों चित्रण किसने किया है? तो इसका नाम था थॉमस कायर्स। क्या नाम था दोस्तों? थॉमस, थॉमस कायर, कायर्स याद रखेगा, कायर्स, ठीक है। थॉमस कायर्स नाम था जिसने Meena Bazar का दोस्तों चित्रण किया है, याद रखेंगे। लिख रहा है किस पुस्तक को मुस्लिम कानून का सबसे बड़ा डाइजेस्ट कहा गया। जी हां दोस्तों, मुस्लिम कानून को सबसे बड़ा डाइजेस्ट कहा गया, उस पुस्तक का नाम क्या है? तो उस पुस्तक का नाम है फुतुहात Futuhat-E-Alamgiri. जी हाँ दोस्तों, Futuhat-E-Alamgiri उस पुस्तक का नाम है जिसको मुस्लिम कानून का सबसे बड़ा डाइजेस्ट कहा जाता है। सर अगर ये कहा जाता है तो मुझे बता दीजिए इस किताब की रचना किसने किया है, क्योंकि सवाल तो ये भी इंपॉर्टेंट है। तो याद रखिएगा इसके रचनाकार का नाम क्या भैया, इसके रचनाकार का नाम है ईश्वरी दास नागर। क्या नाम है? ईश्वरी दास नागर, याद रखिएगा रचनाकार का नाम है। एक सवाल दोस्तों मैं आपको और यहाँ पे देना चाहूंगा, जिस सवाल को सुनने के बाद आपका माथा ठनक जाएगा। जी हाँ दोस्तों, एक रचना है, जैसे यहाँ फुतुहात लिख रहा है ना, वैसे लिखता है फतवा ए आलमगिरी। क्या लिखता है? फतवा ए आलमगिरी। अब जवाब आपका अलग हो जाएगा। फतवा ए आलमगिरी जो रचना है ना, ये किसकी रचना भैया? तो फतवा ए आलमगिरी ये औरंगजेब की रचना है। किसकी रचना है? इसको औरंगजेब ने तैयार किया, लिखा है, ये औरंगजेब की रचना है। जबकि Futuhat-E-Alamgiri ये ईश्वरी दास नागर की रचना है। इसको आप ध्यान दीजिएगा, नहीं ध्यान देंगे अभी मैं नहीं बताता तो बच्चे जब परीक्षा में आता ना तो फतवा और फुतुहात में ज़्यादा समझ नहीं पाएंगे, वो सोचेंगे फतवा है फुतुहात है, जो याद है लगा दिया, ठीक है। ऐसा नहीं करना, आपको समझना है, प्रश्न को समझिए कि क्या पूछा है, उसी हिसाब से अपना उत्तर दीजिए, ऑटोमेटिक मत दीजिए, ठीक है। आगे बढ़िए, लिख रहा दारा शिकोह ने किस पुस्तक में बावन उपनिषदों का फारसी उपना उप, जो है अनुवाद किया है? तो याद रखेगा उसका नाम है Sirr-E-Akbar, ठीक है। क्या नाम है दोस्तों? Sirr-E-Akbar नाम से दोस्तों इसने पुस्तक बनाया था दारा शिकोह ने, ठीक है। दारा शिकोह ने हालांकि राजा बन नहीं पाया, इसकी हत्या कर दी गई औरंगजेब के द्वारा, औरंगजेब राजा बन जाता है। लेकिन Sirr-E-Akbar, Sirr-E-Akbar कहिए चाहे Sirr-E-Akbar कहिए, ठीक है, ये इसकी रचना है जिसमें बावन उपनिषदों का दोस्तों इसने फारसी भाषा में अनुवाद किया है, ठीक है। आगे बढ़िए, लिख रहा है किसने Singhasan Battisi का फारसी भाषा अनुवाद किया है? Singhasan Battisi में दोस्तों विक्रमादित्य, राजा विक्रमादित्य के बारे में बताया गया है। राजा विक्रमा विक्रमादित्य और बेताल, ठीक है, विक्रम बेताल की कहानी सुनते थे आप ना, तो बेताल, ये विक्रमादित्य तो बेताल, बेताल भी दोस्तों उनके नवरत्नों में से एक था, ठीक है। तो याद रखेंगे उसका, उस पुस्तक का दोस्तों फारसी भाषा में अनुवाद किसने किया है विक्रम बेताल वाली पुस्तक का? तो याद रखेगा अकबर के दरबार में रहते थे बदायूनी। कौन रहता था? बदायूनी। इसने दोस्तों Singhasan Battisi का अनुवाद किया है, याद रखेंगे, ठीक है। लिख रहा Behzad, Behzad किसके समय महत्वपूर्ण चित्रकार था? Behzad नाम का जो चित्रकार था ये बाबर के समय में था, ठीक है। Behzad किसके समय में था दोस्तों? जनरली नहीं पढ़ते हैं आप लोग, ठीक है, और परीक्षा में आ जाए ना तो ज्यादातर बच्चे या तो हुमायूं टिक करेंगे या जहांगीर करेंगे। देखिए जिसको नहीं पता होता वो सोचता है कि जहांगीर के काल को चित्रकला का स्वर्ण काल कहा जाता है, ऐसे में जितने चित्रकार हैं ठोक दो लगा के कहां पर जहांगीर के समय में डाल दो, ऐसा नहीं है। मैं बीसों चित्रकार अभी बीसों नहीं मतलब दो चार तो गिना ही दूंगा, ठीक है। यहीं पे देख लो Behzad जो था ये बाबर के समय का था। लिख रहा है कौन से प्रमुख ईरानी चित्रकार, कौन से प्रमुख ईरानी चित्रकार सन 1555-56, अब ये समय किसका है? बाबर का थोड़े, बाबर तो 1530 में निपट चुका है। ये 1555-56 किसका समय? हुमायूं का समय है। कह रहा है हुमायूं के साथ दिल्ली दोस्तों कौन आया था? तो याद रखेगा इसमें दो लोग आए थे, एक आया था mir Saiyad Ali. कौन आया था दोस्तों? mir Saiyad Ali, बहुत प्रसिद्ध चित्रकार है दोस्तों mir Saiyad Ali. ये दोस्तों किसके साथ दिल्ली आया था? ईरानी चित्रकार था, लेकिन ईरान गया हुआ था ना भाग करके। जब शेरशाह सूरी ने दोस्तों चौसा का युद्ध जो 1540 में हुआ, उसमें जब हुमायूं को खदेड़ करके बाहर से भगा, भारत से भगा दिया, तब दोस्तों जब ये निष्कासन हो जाता है, भारत से बाहर चला जाता है, तो ईरान से इन चित्रकारों को अपने साथ लेकर आता है, जिसमें mir Saiyad Ali का नाम आता है और Abdussamad का नाम आता है। किसका नाम आता है? Abdussamad का। लेकिन Abdussamad को लाता जरूर है ये, लेकिन फिर छप्पन में दीन पना की सीढ़ियों से गिर करके हुमायूं की मृत्यु हो जाती है। तो ये दोनों चित्रकारों का जो मुख्य समय रहा भारत में वो अकबर के समय को गिना जाता है, तो इसे भी आप याद रखेंगे, ठीक है। आगे बढ़िए, लिख रहा है कि mir Saiyad Ali और Abdussamad ने किसको चित्रकारी, चित्रकला की शिक्षा दी है, ये आपको बताना है। किसको दिया दोस्तों? तो याद रखेगा आ, ये दोनों आए जरूर थे, किसके समय में दोस्तों? भारत आए, भारत आए तो याद रखेगा दोस्तों किसके साथ भारत आए, साथ भारत आए तो याद रखेगा ये हुमायूं के साथ दोस्तों भारत आए थे। और इन्होंने शिक्षा किसको दिया भैया? तो इन्होंने शिक्षा दिया था अकबर को। अकबर को दोस्तों चित्रकला को, चित्रकला शिक्षा दिया था। अकबर के साथ साथ हुमायूं भी कर सकते हैं, क्योंकि हुमायूं अपने साथ लाया था ना प्रसन्नचित होकर, तो हुमायूं और अकबर दोनों लोगों को दोस्तों इसने चित्रकला का शिक्षा दिया था, ये आप याद रखेंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। लिख रहा है चित्रकला के सभी शैलियों का पारखी कौन था? चित्रकला के सभी शैलियों का दोस्तों पारखी कौन था? तो याद रखेगा आपने एक चित्रकला का नाम सुना होगा Basawan, सुना है कि नहीं? Basawan ये चित्रकला का पारखी था, मतलब चित्र को देख करके दोस्तों ये उसके बारे में बता देता था। और इसने आ, आ, अच्छा इसने नहीं, याद रखेगा मुगल काल में, मुगल काल में एक मुगल काल की जो चित्रशाला थी उस चित्रशाला में हज्म, हज्मनामा, हमजनामा, हमजनामा, ठीक है, याद रखिएगा एक कृति है, उस कृति में दोस्तों कहा जाता है कि 1200 चित्र बने हुए हैं। कितने बने हुए हैं दोस्तों? 1200 चित्र बने हुए हैं। किसमें दोस्तों? हमजनामा में। ये भी चर्चा में रहता है, तो इसको भी याद रखेगा, परीक्षा में सवाल यहां से भी आ सकता है। अच्छा एक, एक चीज और बता दूं, इनसे याद आ गया, ये मीर सैयद और Abdussamad जो हुमायूं के साथ बाहर आए थे, भारत आए थे, इनको दोस्तों मुगल चित्रशैली का संस्थापक कहा जाता है। क्या कहा जाता है? मुगल चित्रशैली, चित्रशैली का संस्थापक कहा जाता है। क्यों? क्योंकि इसके पहले तो इतना ज्यादा चित्रकला प्रसिद्ध नहीं था, तो इन्होंने चित्रकला को बढ़ावा दिया, ठीक है, इसीलिए दोस्तों इन्हें संस्थापक कहा जाता है। तो सवाल ये भी परीक्षा में पूछ सकता है। लिख रहा है किस पांडुलिपि में Dashwant जो चित्रकार था दोस्तों उसके द्वारा बनाए गए चित्र मिलते हैं, ठीक है। तो Dashwant ने जो चित्र बनाया है, आपने रज़मनामा का नाम सुना है, रज़मनामा का जो महाभारत का फारसी अनुवाद है, उसमें दोस्तों इसके चित्र देखने को मिलते हैं, ठीक है। रमज, रज़मनामा कि रमजनामा? रज़मनामा, रज्म होता है, रजमनामा, ठीक है, रज़मनामा याद रखेगा दोस्तों, रज़मनामा, ठीक है, तो ये आप याद रखेंगे, ठीक है।
आगे देखिए लिख रहा है कि रमजनामा होता है ना कि रजमनामा होता है, देखिए थोड़ा सा गलत हो रहा है, जैसे यहाँ हमजनामा है ना, बस उसी तरह से लिखिएगा, रज नहीं, यहाँ हमजनामा है, यहाँ ज बाद में आया है, यहाँ ज पहले है, ठीक है, सही सही सही, ठीक है। आगे लिख रहा अकबर के शासनकाल में हेरात का प्रसिद्ध चित्रकार कौन था? हेरात एक स्थान का नाम है और अकबर के शासनकाल में दोस्तों हेरात का चित्रकार कौन था? याद रखेगा उसका नाम है Akariza. क्या नाम है दोस्तों? Akariza. ये अकबर के समय का दोस्तों प्रसिद्ध चित्रकार था, ठीक ठीक है। वैसे अकबर के समय में दोस्तों हमने कई लोगों का नाम पढ़ लिया। हमने क्या क्या पढ़ लिया? हमने Dashwant पढ़ लिया, हमने मीर सैयद पढ़ लिया, पीछे पढ़ा ना मीर सैयद। मीर सैयद को ही दोस्तों क्या कहा जाता है? मुगल चित्रकला शैली का दोस्तों संस्थापक कहा जाता है। दो लोग इसमें हैं, एक तो ये है, एक Abdussamad भी था ना, Abdussamad, उसको भी लिख लीजिए, अब्दू Abdussamad, ठीक है, Abdussamad. और ये दोस्तों चौथे नंबर पे हो गया, तो एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर, ठीक है, एक दो तीन और चार, ठीक है, ये चार हो गए केवल चित्रकार, चित्र चित्रकला से संबंधित लोग जो अकबर के समय में। लिख रहा किसके शासनकाल में मुगल चित्रकला दोस्तों अपने चरमोत्कर्ष पर था। चरमोत्कर्ष कहने का मतलब है अपने स्वर्ण काल में पहुंच गया था, ठीक है, स्वर्ण काल में पहुंच गया था, तो याद रखेंगे ये जहांगीर के समय में था, ठीक है। जहांगीर, जहांगीर भी बहुत गजब का दोस्तों जानकार था, ये चित्रों को देख करके बता देता था कि यह पेंटिंग किसने बनाया है, कौन Abdussamad ने बनाया है, कौन Dashwant जी ने बनाया है, ये चित्रकला, ये उस चित्रकारी को देख करके बता देता था। ये भी इतना बड़ा टैलेंटेड था सलीम, ठीक है, तो इसको याद रखेगा, स्वर्णकाल कहा जाता है, ठीक है। कह रहा किसके शासनकाल में मानव एवं पशुओं की आकृति बनाने में उल्लेखनीय उन्नति हुई, तो बताया ना कि एकदम स्वर्ण काल अपने चरम पे चल रहा था, इसलिए दोस्तों इसी के शासनकाल में दोस्तों यह उन्नति भी देखने को मिलती है, ठीक है। और आगे आइए, लिख रहा है जहांगीर के शासनकाल में मानव आकृति अथवा छवि चित्र अथवा छवि चित्र बनाने के लिए दोस्तों कौन प्रसिद्ध था, कौन सबसे ज्यादा पॉपुलर था, तो यहां पर एक नए व्यक्ति का नाम आता है Vishan Das. क्या नाम दोस्तों? Vishan Das जी दोस्तों ये गजब का छाया चित्र बनाते थे, छाया चित्र बनाते थे या मानव आकृति बनाते थे। इनसे बड़ा चित्रकार, मतलब इनसे बेहतरीन चित्र बनाने वाला कोई कलाकार नहीं था जहांगीर के समय में, जिसे हम चित्रकला का ही स्वर्णकाल कहते हैं, ठीक है। लिख रहा है जहांगीर के शासनकाल में पशुओं और पक्षियों की आकृति, ध्यान दीजिएगा परीक्षा में जब पूछे ना मानव आकृति में तो Vishan Das बताएगा, और अगर पशु पक्षी की आकृति वाला पूछे ना तब क्या बताएंगे, तब बताएगा Ustad Mansor यहां पे आ चुका था। कौन है दोस्तों, नया नाम है Ustad Mansor. जी हां दोस्तों, Ustad Mansor ये पशु पक्षियों के चित्र को बनाने दोस्तों माहिर चित्रकार था, इसको याद रखेंगे। लिख रहा जहांगीर ने किस चित्रकार को नादिर उल अस्त्र की दोस्तों अस, अस्त्र नहीं होगा अस्त्र होगा, अस्त्र, नादिर उल अस्त्र ऐसे लिखा जाएगा, नादिर उल अस्त्र की उपाधि दोस्तों दिया था। ये उपाधि Ustad Mansor को ही दिया गया था, ठीक है, Ustad Mansor को ही दिया गया था। किसके द्वारा दोस्तों, तो जहांगीर के द्वारा दिया गया था, याद रखेंगे, ठीक है। तो ये सभी सवाल आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे, ठीक है। हालांकि एक चीज और बता दूं, एक चीज यहाँ पर एक फैक्ट और आप लिख सकते हैं, ठीक है, कि Abul Hasan का नाम सुना आपने, Abul Hasan का जहांगीर का सर्वाधिक प्रिय चित्रकार कौन था? अगर परीक्षा में आए कि जहांगीर का, जहांगीर का सर्वाधिक, सर्वाधिक प्रिय चित्रकार, ठीक है, सर्वाधिक प्रिय चित्रकार क्या नाम है दोस्तों, चित्रकार का नाम क्या है, तो तब बताएगा Abul Hasan बताएगा, ठीक है, वो Abul Fazal मत बता दीजिएगा, उसको तो मरवा दिया था, ठीक है, ये अबुल, अबुल, अबुल नहीं अब्दुल हसन होगा, ठीक है, अब्दुल हसन, अब्दुल हसन, ठीक है। तो याद रखेंगे दोस्तों, ये सबसे ज्यादा प्रिय चित्रकार था। बाकी Ustad Mansor जो पशुओं और पक्षियों के चित्र को बनाने में उस्ताद था, इसीलिए उसका नाम Ustad Mansor है, उसे नादिर उल अस्र की उपाधि दिया गया था, ठीक है। और Abul Hasan जिसको प्रेम करता था, मतलब सबसे ज्यादा प्रिय था चित्रकार, उसको नादिर उल जमा की उपाधि दिया गया था, ठीक है। तो परीक्षा में आ सकता है नादिर उल जमा, जमा, जमा की उपाधि दोस्तों किसे मिला हुआ था, तो याद रखेगा ये मिला हुआ था दोस्तों किसे, अब्दुल हसन को। किसे मिला था दोस्तों, अब्दुल हसन को मिला हुआ था, जो कि दोस्तों प्रसिद्ध चित्रकार था, सबसे ज्यादा प्रिय था जहांगीर का। इसको आप याद रखेंगे। समझ में आ रहा है या फिर ऐसे ही क्लास चलते जाए चलते जाए? हाँ भाई थोड़ा सपोर्ट करिए STUDY91 को, और देखिए अगर सीक्वेंस से कोई चीज़ें पढ़ा रहा है तो थोड़ा सा आप साथ देंगे, सहयोग देंगे तो अच्छा लगेगा, ठीक है। चलिए आज का सेशन फिलहाल यहीं समाप्त होता है, मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में। ध्यान दीजिएगा STUDY91 के प्लेटफॉर्म की तरफ से बहुत सारे विषय पढ़ा दिए गए हैं, तो उनके हैंड रिटन नोट्स लॉन्च किए गए हैं, जिन्हें आप हमारे वेबसाइट या एप्लीकेशन से ले सकते हैं। बाकी किताबें भी हैं, तो किताब का तो कोई तोड़ है नहीं, एक बार मौका दीजिए STUDY91 की किताबों को परचेज करके देखिए, ठीक है, परचेज करके देखिए, चाहे हमारे वेबसाइट से, एप्लीकेशन से, मार्केट में दुकानों से जाके आप ले सकते हैं, अमेजन, फ्लिपकार्ट, मीशो, हर जगह किताबें अवेलेबल दोस्तों, आप जहां से चाहें, जहां से आपकी इच्छा हो वहां से किताबों को परचेज कर सकते हैं, ठीक है। तो मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। आप सभी से हाथ जोड़कर निवेदन है कि प्लीज़ वीडियो को शेयर करिए, लाइक करिए, कमेंट करिए, लोगों को बताइए चैनल के बारे में, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग चैनल से जुड़े, ठीक है। बहुत बुरा लगता है यार, जो कम मेहनत करने वाले लोग जब आगे जाते हैं, मेहनत करने वाले लोग पीछे आते हैं ना, तो बड़ा ग्लानि होता है। थोड़ा सा आपका सहयोग मिलेगा तो अच्छा लगेगा, ठीक है। मिलते हैं अगले लेक्चर में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय Bharat, thank you, thank you so much.